प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Knowledge Plan पर। और Knowledge Plan पर हमने स्टार्ट किया NCERT Mathematics की सीरीज, जिसमें हम सबसे पहले टेंथ प्लस वन और प्लस टू क्लास के मैथमेटिक्स को सोल्व कर रहे हैं। और ये सीरीज सभी विद्यार्थियों के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड से हो या अन्य किसी बोर्ड से। और इसी सीरीज के अंतर्गत हम आपके लिए आज लेकर के आए हैं टेन प्लस वन क्लास का जो चैप्टर नंबर एट है उसकी मिसलेनियस एक्सरसाइज का सेकंड पार्ट। क्योंकि हम फर्स्ट पार्ट में क्वेश्चन नंबर सेवन तक कंप्लीट कर चुके हैं, तो आज हम क्वेश्चन नंबर एट से स्टार्ट करेंगे। तो प्यारे बच्चों, जिसने अभी तक Knowledge Plan चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने साथियों के साथ शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट में क्या कहता है बच्चों, फाइंड एन, आपको एन फाइंड करना है। If the ratio of the fifth term from the beginning to the fifth term from the end in the expansion of this is root six by one. तो देखिए बच्चों, आपके पास एक एक्सपेंशन दिया हुआ है, क्या एक्सपेंशन है? Four root, fourth root of two. यहां पर है बच्चों fourth root of two, two का ये फोर्थ रूट है बच्चों, इसको ऐसे ही बोलते हैं ना, two raise to power one by four plus one by fourth root of three, ऐसे बोलते हैं इसको, fourth root of three, three. तो इसकी जो पावर है वो क्या है आपके पास, वो पावर है एन। अब ये कह क्या रहा है, आप ये कहता है कि आप यदि क्या करते हैं, इसकी शुरुआत से पांचवी जो टर्म है और पीछे से जो पांचवी टर्म है उनका रेशियो आपको रूट सिक्स बाई वन दिया है। तो अब आप क्या करेंगे, तो आप करिए कि इसकी शुरुआत से फिफ्थ टर्म निकालिए। तो फिफ्थ टर्म शुरुआत से कैसे निकाल लेंगे, तो आप कैसे लिखेंगे फिफ्थ टर्म को, एन सी फोर। आप पहले से इस बात को जानते हैं कि फिफ्थ निकालनी है तो यहां पे एन सी फोर आएगा, यानी कि वन लेस देन जो आप टर्म निकाल रहे हैं उससे एक कम आएगा, एन सी फोर, क्योंकि पांचवी निकालनी है तो एन सी फोर निकलेगी। और एक्स और ये वाई है, एक्स यानी कि fourth root of two, fourth root of two है ये आपका एक्स, और इसकी पावर क्या लिखोगे आप, एन माइनस आर, यानी कि एन माइनस फोर लिखोगे। और इसी प्रकार से इंटू में वाई, वाई कौन है, one by fourth root of three, one by fourth root of three, इसकी पावर क्या लिखते हैं बच्चों आप, आर, और आर की जगह क्या आपके पास फोर है, तो ऐसे लिख दिया आपने। तो ये शुरुआत से आपने फिफ्थ टर्म निकाल ली। अब लास्ट से फिफ्थ टर्म देखते हैं, तो लास्ट से क्या बनेगी, जो लास्ट है वो क्या बनेगी, एन सी एन। लास्ट से पहली क्या बनेगी आपकी, एन सी एन माइनस वन, फिर दूसरी N C N minus two, फिर उससे अगली N C N minus three, फिर उससे अगली N C N minus four, ये आपकी फिफ्थ आ जाएगी। क्या, N C N minus four, पीछे से तो यही बनेगा ना, ठीक है। एन सी जीरो से लेकर एन सी एन से लेकर के N C N minus one, N C N minus two, N C N minus three, फिर N C N minus four, ये आपकी लास्ट से पांचवी बनेगी, ठीक है। और फिर आपकी जो एक्स थी वो तो यही थी, क्या, four, fourth root of two, ठीक है। इसकी पावर क्या लिखोगे आप, आर लिखोगे, आर क्या है, नहीं एन माइनस आर लिखोगे तो आर एन क्या है, एन है, और माइनस में आर क्या है, एन माइनस फोर है। और सेकंड जो थी आपकी वाई, वाई क्या है, One by fourth root of third, fourth root of three, इसकी पावर आर लिखोगे आप। आर क्या है आपके पास, आर है एन माइनस फोर, ठीक है, तो इसकी पावर लिखोगे आप एन माइनस फोर। तो ये होगी आपकी लास्ट से कौन सी टर्म, फिफ्थ टर्म। तो ये शुरुआत से फिफ्थ टर्म और ये लास्ट से फिफ्थ टर्म होगी आपकी। तो इनका जो रेशो है वो क्या है, root six is to one, यानी रूट सिक्स बाई वन लिख लिया, ठीक है। अब इनको खोल करके देखते हैं प्यारे बच्चों, तो खोलिए एन सी फोर को आप कॉम्बिनेशन का फार्मूला पीछे खोलते आए हैं सेवन चैप्टर से लेकर के, तो एन सी फोर को कैसे खोल लेंगे आप, तो ऊपर लिखोगे आप एन फैक्टोरियल, एन फैक्टोरियल लिख दिया आपने। नीचे क्या लिखोगे आप बच्चों, एन माइनस आर यानी कि एन माइनस फोर फैक्टोरियल, और इनटू में क्या लिखोगे आप, आर फैक्टोरियल यानी कि फोर फैक्टोरियल, ये, ये लिख दिया। अब इसको खोलिए आप, रूट टू की पावर ये कितनी है, ये टू की पावर वन बाई फोर नहीं कह सकते हैं, ये चार रूट टू नहीं है बच्चों, ये दो की पावर एक बटे चार है एक प्रकार से, फोर्थ रूट ऑफ टू है ये, ठीक है। तो इसको लिख सकता हूं मैं two raise to power one by four, one by four, और इस पूरे की पावर क्या है, एन माइनस फोर, ऐसे लिख दीजिए एन माइनस फोर, और इनटू में अब देखिए इसको मैं लिख सकता हूं फोर, थ्री की power one by four, one by नीचे क्या है थ्री रेज टू पावर, और पूरे की पावर क्या है बच्चों one, three raise to power one by four है ना, तीन की पावर है ये, तीन गुणा में मत समझना इसको, थ्री रेज टू पावर ऐसे लिख लीजिए, three raise to power one by four है, और इस पूरे की पावर कितनी है यहां पर देखिए, पूरे की पावर है फोर, यहां पे ऐसे लिख दिया मैंने। अब नीचे वाले को देखिए आप, नीचे वाले को खोलिए, नीचे वाले में क्या बनता है आपके पास, देखिए N C N minus four को खोलिए तो ऊपर लिखेंगे एन फैक्टोरियल, और नीचे क्या लिखोगे आप लोग, नीचे लिखेंगे बच्चों एन माइनस आर फैक्टोरियल, यानी कि क्या हो गया आपके पास n minus n minus four factorial, ये हो गया, ठीक है। और इनटू में क्या लिखोगे आप, आर फैक्टोरियल, और आर की जगह क्या है आपका एन माइनस फोर फैक्टोरियल, ऐसे खोल दिया आपने नीचे। अब यहां पर जो है आपके पास नीचे यहां पे क्या है टू का फोर्थ रूट, ठीक है, तो आप क्या लिख सकते हैं टू की पावर देखिए क्या बनी वन बाई फोर, ये बनती है या नहीं बनती है, और two raise to power one by four ये हो गया। और अब इसके ऊपर जो है वो क्या है देखते हैं, इसके ऊपर है बच्चों, इसको खोलिए, n minus n plus four हो जाएगा, तो एन से एन कैंसिल, तो यहां पे रह जाएगा आपके पास फोर इन टू में। अब यहां पे क्या है one by fourth root of three है, तो आप लिख सकते हैं one by three raise to power कितनी one by four, three raise to power one by four, और इसके ऊपर क्या है बच्चों, इसके ऊपर देखिए आपके पास क्या है n minus four, n minus four, और उधर क्या है root six is to one, ऐसे है, ठीक है। अब खोलते हैं इसको, देखो कैसे खोलेंगे, आगे कैसे खोलेंगे। ऊपर वाले को देखिए आप, ऊपर वाला देखो, जब आप इसको खोल लेंगे ना, n minus n plus four factorial हो जाएगा या नहीं, यानी कि एन से एन कैंसिल, फोर फैक्टोरियल बच गया यहाँ पे, और आगे क्या है एन माइनस फोर फैक्टोरियल। तो ये बिल्कुल देखो एन फैक्टोरियल से एन फैक्टोरियल कैंसिल, यहां पर आपका क्या बचता है फोर फैक्टोरियल, तो ये हो जाएगा इससे कैंसिल, और एन माइनस फोर फैक्टोरियल इससे कैंसिल, तो ये तो कैंसिल ही हो गए आपके। तो जो बाकी बातें बची हुई हैं वो देखते हैं क्या क्या बची हैं आपके पास। यहां पर बचा है देखिए, ये देखो आप, इसको मैं लिख सकता हूं टू की power n minus four by four लिख सकता हूं या नहीं, बिल्कुल लिख सकता हूं, मैं इसको ऊपर लिख सकता हूं टू रेज टू पावर क्या n minus four by four, क्योंकि पावर के ऊपर पावर की मल्टीप्लाई होती है, ये लिख दिया मैंने two raise to power n minus four by four. और इन टू में देखो एक की चार तो एक ही आएगा नीचे ऊपर, और नीचे देखिए बच्चों तीन की वन बाई फोर और फिर इंटू में फोर करोगे तो पावर के ऊपर पावर कैंसिल, तो थ्री रह जाएगा, ठीक है, तो थ्री बच गया आपके पास, ऊपर तो यही बचा बस। अब नीचे देखते हैं नीचे क्या क्या बचता है। देखो ये two raise to power one by four, तो ये फोर तो से फोर कैंसिल, तो बचा क्या केवल टू, और इन टू में यहां क्या बचता है आपके पास, देखो तीन की एक बटे चार सारे की एन माइनस चार, एक का तो कुछ भी करो वही आएगा, तो बचा क्या ऊपर तो एक है, नीचे तीन की पावर क्या हो गया n minus four by four, ठीक है, ये हो गया। और उधर क्या है root six is to one, यानी कि root, root six by one है। तो अब देखो आप इसको क्या लिखेंगे, अब ध्यान से देखिए, ये जो है ना ये आप क्या करोगे, देखो टू की पावर तो क्या हो गई बच्चों, ये ऊपर जो है टू की power n minus four by four है, नीचे टू की वन है, तो जब डिवाइड करोगे इसको इससे तो ये वन ऊपर जाकर के माइनस होगी या नहीं होगी, यानी कि टू की पावर क्या बन जाएगी आपके पास, ऊपर क्या थी n minus four by four और नीचे वाले टू की पावर इसमें से कम होगी तो माइनस का वन हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पर वन बाई जो थ्री है ना, ये कहां लिखोगे आप, वन बाई थ्री, ऐसे नीचे लिखोगे या नहीं लिखोगे, ऐसे लिखोगे। और अब यहां पर जो आपका ये टू का तो समाधान कर ही दिया मैंने, पावर घट गई ऊपर जाकर के। अब ये वन बाई ये जो वैल्यू नीचे है ये कहां जाएगी, ये अपॉन के अपॉन में तो ये ऊपर जाएगी, क्या जाएगा आपका ऊपर, ये ऊपर जाएगा बच्चों three raise to power n minus four by four चला गया ऊपर, और इक्वल टू क्या है रूट सिक्स बाई वन या root six is to one, ऐसे है या नहीं है, बिल्कुल है। अब देखो आप, अब आपके पास आया क्या, आपके पास ये आ गया बच्चों टू रेज टू पावर तो वही है n minus four by four, ठीक है। और मल्टीप्लाई में देखो अब तीन की पावर ये तो ऊपर है ना जो भी है, लेकिन तीन की वन है नीचे, ठीक है, तो ये ऊपर जाकर के माइनस होगी, यानी कि थ्री रेज टू पावर क्या है ऊपर n minus four by four, तो अब तीन की एक ऊपर जाने के बाद डिवाइड करोगे तो माइनस वन हो जाएगी या नहीं हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी। तो उधर है root six is to one, ये है। तो देखो ये क्या हो गया आपके पास। अब जब आप मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों की तो अब यहां पर बनता क्या है, यहां ये माइनस वन था बच्चों, यहां भी ये देखो माइनस वन है, ठीक है। अब इसको खोलिए आप, टू रेज टू पावर, इसका फोर एलसीएम हो गया, तो इसको ऐसे लिख लीजिए टू रेज टू पावर, ऊपर है एलसीएम कितना फोर, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या बना, एन माइनस फोर और माइनस में फोर हो गया, आपने एलसीएम ले लिया, और इनटू में थ्री रेज टू पावर भी क्या है एलसीएम फोर हो गया, तो ऊपर भी इसके भी ऊपर n minus four minus four by four हो गया या नहीं हो गया, बिल्कुल हो गया। और equal to root six is to one यानी रूट सिक्स बाई वन भी लिख सकते हैं आप, लिख दिया। तो देखो अब आपके पास प्राप्त क्या हो गया आपको, ये हो गया two raise to power n minus क्या हो गया एट हो गया ना, माइनस फोर माइनस फोर, और नीचे क्या आपके पास फोर है, और इनटू में थ्री रेज टू पावर भी क्या हो गया n minus eight by four हो गया, और उधर क्या है रूट सिक्स बाई वन है। तो बच्चों देखो दोनों की पावर सेम है, तो आप जब मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगी बेस की, यानी कि सिक्स, और पावर सेम रहेगी क्या N minus n minus eight by four, और उधर क्या है आपके पास बच्चों, रूट सिक्स बाई क्या है, रूट सिक्स बाई वन कह सकते हैं आप। तो अब आप क्या कर लीजिए, अब आप दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए। जब आप स्क्वायर करोगे तो पावर के ऊपर पावर स्क्वायर होगी तो पावर से मल्टीप्लाई होगी ना, तो सिक्स की पावर कितनी हो जाएगी, ऊपर तो एन माइनस एट ऐसे ही रहेगी, ठीक है। जब आप स्क्वायर करोगे तो अब देखो स्क्वायर करोगे ना इसके ऊपर तो क्या बन जाएगा आपके पास, ये स्क्वायर क्या कर देगा, इस फोर को कैंसिल कर देगा, तो यहां पे क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा या नहीं आ जाएगा, ठीक है, n minus eight by two. और उधर क्या हो जाएगा, स्क्वायर करोगे तो रूट कैंसिल तो सिक्स आ जाएगा। तो आप इस सिक्स की पावर कितनी लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं या नहीं, तो यहां भी बेस सिक्स है और यहां भी बेस सिक्स है। इसकी पावर कितनी है, n minus eight by two, और इसकी पावर है वन, तो इसलिए जब आपके बेस बराबर हो और दो चीजें बराबर हो तो उनकी पावर भी सेम होगी, यानी n minus eight by two जो है ये किसके बराबर होगा, ये वन के इक्वल होगा। यहां पर क्या हो गया, एन माइनस एट बाई जो टू पावर थी आपकी सिक्स की, और इधर क्या है वन, तो ये दोनों चीजें क्या होंगी आपकी सेम होंगी। तो यहां पर आप बाई क्रॉस मल्टीप्लीकेशन आपके पास क्या आ जाता है, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, n minus eight equal to two, तो this implies आप जब एन की वैल्यू निकालते हैं तो एन क्या आ जाएगा, माइनस एट उधर प्लस हो जाएगा तो टेन आ जाएगा। तो इसलिए जो एन है वो क्या है आपके पास बच्चों, टेन है। तो यही आपको फाइंड करना था। तो बच्चों थोड़ा सा ध्यान से करना है और थोड़ा लंबा क्वेश्चन बन जाता है और कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ninth. Question number ninth में इसने क्या दिया है आपको, expand using binomial theorem. Binomial theorem का यूज करके इसको एक्सपेंड कीजिए। किसको, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में कहता है, इसमें कहता है आप क्या करो, one plus x by two, one plus x by two minus two upon x, ये है, ये एक्सपेंशन है। और इसकी पावर जो है वो कितनी दी है आपको, इसकी पावर दी है बच्चों कितनी, four, and x is not equal to zero, x is not equal to zero. इसको एक्सपेंड करना है बच्चों, ठीक है, Binomial theorem का यूज करके। तो एक्स जीरो तो हो नहीं सकता क्योंकि ये नोट डिफाइन ही हो जाएगा अगर एक्स को जीरो रख दिया। तो कैसे करोगे आप, है ना, इस वन को तो एक्स मान लीजिए और इस पूरे को वाई मान लीजिए, यानी कि आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते क्या, one plus x by two bracket में कर लीजिए इसको, माइनस टू अपॉन एक्स, और ये पूरे की power all raise to power क्या कर सकते हैं आप, फोर लिख सक, लिख सकते हैं, नहीं बिल्कुल लिख सकते हैं। तो अब देखिए ये तो एक्स और ये वाई, तो अब आप जिस तरह से पहले खोलते आए हैं, अगर यहाँ पे वन है तो वन का तो कोई फंडा ही नहीं होता, सिर्फ आपको किस पे ध्यान देना होगा, आपको सिर्फ इस पे ध्यान ध्यान देना होगा। तो आप ये y की पावर वन की तरफ तो कुछ ध्यान नहीं देना, मैंने पहले ही आपको बताया है जब आपको इसका बेसिक कंसेप्ट समझाया था। तो अब जब आप क्या करेंगे, वन की को छोड़ देंगे तो या तो इस y की पावर जीरो से स्टार्ट कर दीजिए और फोर पे खत्म कर दीजिए, या फोर से स्टार्ट फोर से स्टार्ट कर दीजिए कर दीजिए जीरो पे समाप्त कर दीजिए, ठीक है। तो मैं जीरो से स्टार्ट कर रहा हूं और फोर पे एंड कर रहा हूं। तो देखिए कैसे, पहले लिखोगे आप, कैसे खोलोगे इसको, four C zero, N C zero लिखते हैं ना, और वन का तो छोड़ दिए दीजिए, यहाँ जीरो से स्टार्ट कर रहा हूं मैं, x by two minus two by x all raise to power zero, ठीक है, जीरो से स्टार्ट कर दिया मैंने। फिर प्लस में लिखोगे आप, प्लस में क्या लिखोगे बच्चों, फोर सी वन लिखोगे, फोर सी जीरो के बाद फोर सी वन, और फिर आपकी इसकी पावर क्या हो जाएगी, वन का कोई फंडा नहीं है, x by two minus two by x all raise to power क्या लिखोगे बच्चों, all raise to power one आ जाएगी। फिर प्लस नेक्स्ट जो आपका होगा वो क्या होगा, four C two, four C two, अब x by two minus two by x, उसके बाद इसकी जो पावर होगी वो क्या हो जाएगी आपके पास, वन, एक और ज्यादा जीरो एक फिर दो, फिर plus four C three, four C three into x by two minus two by x all raise to power क्या हो जाएगी बच्चों, फिर एक और इंक्रीज होगी यहाँ पे थ्री हो जाएगी, प्लस फिर आप लास्ट में क्या लिखोगे, four C four, last N C N हो गया, x by two minus two by x all raise to power क्या हो जाएगी आपके पास, फोर। तो इस प्रकार से ये एक्सपेंशन खुलेगा बिल्कुल, ठीक है, आप खोलते हैं इस तरीके से। तो अब देखो इसको, इसका मान क्या आएगा आपके पास, इसकी वैल्यू आ जाएगी, देखिए four C zero, N C zero की वैल्यू तो वन आती है, और इस पूरे एक्सप्रेशन की पावर जीरो तो ये भी वन, किसी भी एक्सप्रेशन की पावर जीरो हो तो वन इंटू वन तो वन आ गया, तो यहां तो आ गया वन प्लस फिर देखते हैं फोर सी वन की वैल्यू फोर ही आएगी, फोर लिख दिया आपने, और इंटू में ये as it is x by two minus two upon x, ठीक है, क्योंकि इसकी पावर कुछ है ही नहीं, बस यही लिख दिया, एक ही है। प्लस फिर आप फोर सी टू को खोलिए, फोर सी टू को आप लिखेंगे four into three into two factorial, और नीचे बच्चों टू फैक्टोरियल और four minus two two factorial, two factorial से टू फैक्टोरियल कैंसिल, तो ऊपर चार या बारह, बारह बटे दो कितना आ जाएगा छह। तो इसको कॉम्बिनेशन का फार्मूला आप जानते ही हैं जो सीख के आए हैं, तो सिक्स आ जाएगा, नहीं तो सीख लीजिए जाकर के सिक्स इसकी वैल्यू। और इनटू में ये क्या है, x by two minus two by x पूरे का स्क्वायर, तो इसको खोल देता हूं बच्चों में, ए माइनस बी पूरे का स्क्वायर कैसे खुलेगा, ए स्क्वायर यानी कि एक्स बाई एक्स का स्क्वायर अपॉन में four plus b square, two का स्क्वायर फोर अपॉन में एक्स का square minus two a b, तो माइनस में देखो two into x by two into two by x तो कैंसिल हो जाएंगे, टू से टू एक्स से एक्स, तो बचेगा क्या, केवल टू बचता है। तो मैंने इसको खोल दिया बच्चों, सिर्फ इसको ए माइनस बी के स्क्वायर को यहीं पे खोल दिया। प्लस फोर सी थ्री की वैल्यू तो फोर ही आएगी, N C N minus one का मान क्या आता है आपका, केवल एन आता है, तो फोर ही आ जाएगा इसका मान, इसकी वैल्यू आप जानते हैं, ठीक है। अब यहां पर ए माइनस बी की क्यूब खोलनी है आपको, तो वो भी आप जानते हैं, उसको भी खोल लेंगे, नहीं तो बाइनोमियल एक्सपेंशन अलग फिर से लगा लोगे आप, तो उसका भी यूज कर सकते हैं, नहीं तो ए माइनस बी की क्यूब आप खोलना जानते ही हैं। तो क्या होगा आपके पास, ए की क्यूब यानी एक्स बाई टू की क्यूब यानी कि एक्स की क्यूब अपॉन टू की क्यूब एट हो गया, माइनस वाई की क्यूब यानी कि टू की क्यूब एट अपॉन एक्स की cube, a cube minus b cube. फिर बाद में आता है बच्चों, यहां पे लिख देता हूं माइनस टू ए स्क्वेयर, देखो A cube minus B cube, फिर three A square B, three into A का स्क्वेयर, ए क्या है बच्चों यहाँ पे एक्स बाई टू, तो इसका स्क्वेयर करोगे ना तो एक्स का स्क्वेयर अपॉन में क्या हो गया आपके पास टू का स्क्वेयर फोर प्लस फिर क्या लिखते हैं थ्री ए बी स्क्वेयर, ठीक है ना। एक मिनट, ये तो होगा देखो A cube X cube minus में Y cube minus three, three A square और इंटू में बी और लिखना है आपको। बी क्या है देखिए आपके पास, बी है आपके पास टू बाई एक्स, ये लिख दिया आपने टू बाई एक्स। फिर प्लस आता है three A B square, three A B square यानी कि three into X by two और इंटू में टू बाई एक्स का स्क्वेयर, ऐसे खोल दिया मैंने, ठीक है। तो अब ये देखो मैंने खोला क्या बच्चों, ए माइनस बी की क्यूब, तो ए माइनस बी की क्यूब कैसे खुलता है, फोर तो एज इट इज, ये तो फोर आ गया था, तो पहले की क्यूब एक्स की क्यूब बाई एट माइनस दूसरे की क्यूब एट बाई एक्स की क्यूब, फिर minus three A square B इसका स्क्वेयर और इंटू में बी क्या है टू बाई एक्स प्लस फिर आता है plus three A B square, three into A क्या है ये और बी का स्क्वेयर टू बाई एक्स का स्क्वेयर, ये खुल गया आपका, ठीक है। अब सारा सारे के अंदर ये ब्रैकेट था ना, बाहर फोर है, अब प्लस में फोर सी फोर की वैल्यू तो आपकी वन ही आती है, लेकिन यहां पर जो इस एक्सप्रेशन की पावर है वो चार है बच्चों। तो अब यहां पर फिर से आप बाइनोमियल एक्सपेंशन लगाओगे तो फोर सी फोर तो मान एक ही आएगा। अब यहां से मैं फिर से स्टार्ट करता हूं, यहां पर फिर से आप बाइनोमियल एक्सपेंशन कैसे खोलते हैं, ये पूरे की पावर एन है तो यहां पर कैसे लिखोगे प्लस में ये पूरा क्या हो जाएगा four C zero, four C zero लिख दिया, और पहले की पावर एक्स बाई टू की पावर क्या लिखोगे आप, एक्स बाई टू की पावर तो जीरो लिखोगे बच्चों, ठीक है। या आप पहले क्या लिख सकते हैं फोर सी जीरो, यानी कि आप फोर भी लिख सकते हैं, आपकी मर्जी है, किसी भी तरीके से कर लीजिए। तो यहां पर फोर यानी एन माइनस आर यानी कि फोर कर लिया चलो मैंने, ठीक है। और जो बचता है आपका दूसरा टू बाई एक्स, उसकी पावर क्या लिखोगे आप, two by X raise to power फिर जीरो कर लेंगे, ठीक है। अगर इसकी आप एन माइनस आर कर रहे हैं तो ये आर हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें एक विशेष बात होगी, देखो इसमें विशेष बात होगी क्योंकि यहाँ माइनस है, तो आप जानते हैं पहले ही मैंने आपको बताया अगर माइनस है तो एक टर्म प्लस आती रहेगी, दूसरी टर्म माइनस, तो ये प्लस तो अगली आएगी माइनस, यानी कि फोर सी वन, ठीक है। अब एक्स बाई टू की एक कम हो जाएगी, X by two raise to power क्या हो गई आपके पास थ्री, और इंटू में टू बाई एक्स की पावर एक बढ़ गई यानी कि वन हो गई, ठीक है। फिर आपके पास क्या होगा, प्लस क्या आएगी, प्लस में क्या आएगा बच्चों four C two, four C two, फिर एक्स बाई टू की एक और कम हो जाएगी, एक्स बाई टू की पावर कितनी रह गई आपके पास, अब रह गई दो, और टू बाई एक्स की एक और बढ़ गई, टू बाई एक्स की पावर कितनी हो गई यहां पे टू हो गई, ठीक है, ऐसे, ठीक है। फिर आपके पास आप आएगा फोर सी थ्री, फिर माइनस में प्लस माइनस प्लस यानी कि फिर माइनस फोर सी थ्री, और एक्स बाई टू की जो पावर है एक और घट गई यानी कि एक ही रह गई, और टू बाई एक्स की पावर टू अपॉन एक्स की पावर एक और बढ़ गई तो कितनी होगी बच्चों यहाँ पे तीन, यहाँ दो थी, और फिर प्लस लास्ट लास्ट क्या होगा आपके पास, four C four, four C four, X by two की पावर तो जीरो हो गई, वो तो लिखने की जरूरत नहीं, उसकी तो वैल्यू वन ही आएगी। और टू बाई एक्स की पावर कितनी हो, आ गई आपके पास, फोर हो गई पूरी की पूरी। अब ये यहां से लेकर के और यहां तक का जो एक्सपेंशन बनता है, देखो ये बना है ना आपका, यहां से लेकर के यहां तक का। अब इसको खोलते हैं, ठीक है, तो वन एज इट इज, ठीक है, थोड़े से लंबे समय बच्चों, और कोई बात नहीं है। तो जब आप खोलोगे इसको दे, देखिए वन तो एज इट इज था आपका वन, तो वन प्लस यहां लिख लेते हैं वन प्लस फोर की मल्टीप्लाई कीजिए बच्चों, तो टू से कैंसिल हो जाएगा, यानी कि टू एक्स हो गया है नहीं, बिल्कुल हो गया, माइनस चार दूनी आठ अपॉन में एक्स हो गया, ठीक है, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, प्लस यहां पर देखिए आप लिख लीजिए पहले, या तो इसे टू से काट दीजिए इसको, और नहीं तो लिख दीजिए six by four, six by four x का स्क्वायर, ठीक है, और प्लस में छह चौका चौबीस अपॉन में एक्स का स्क्वायर है, और माइनस में छह दूनी बारह हो गया, बारह प्लस अब इस फोर की इससे मल्टीप्लाई होगी या नहीं होगी पूरे के साथ, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करने से पहले मैं इसको ठीक ठीक कर लेता हूं बच्चों, क्या है ये देखिए, देखो बाहर है आपके पास फोर, यहां पे फोर लिख देते हैं, प्लस का फोर है, और इंटू में है देखिए एक्स की क्यूब अपॉन में eight minus eight by x की क्यूब है, फिर है आपके पास कितना, यहां पर है देखिए माइनस थ्री, और इसकी मल्टीप्लाई कर लीजिए बच्चों, मल्टीप्लाई करनी है ना देखिए, तो यहां पर क्या हो गया टू टू जा फोर, तो माइनस थ्री बाई टू, ठीक है, माइनस का थ्री बाई टू, और क्या बचता है आपके पास देखिए, ऊपर एक्स के रहे नीचे एक्स है तो एक्स रह गया सिर्फ, ठीक है, प्लस अब देखो यहां पर क्या आता है आपका, यहां पर थ्री बाई टू एक्स है, थ्री बाई टू और एक्स, और इंटू में टू का स्क्वायर फोर अपॉन एक्स का स्क्वायर, फोर अपॉन एक्स का स्क्वायर है, ठीक है, तो अब टू का स्क्वायर तो फोर अपॉन एक्स का स्क्वायर, ठीक, और इस ये सारे के इंटू में क्या था फोर था, तो ब्रैकेट में बंद कर दीजिए। अब फिर क्या आपके पास प्लस यहां पर, ठीक है, प्लस में प्लस का साइन लगा दीजिए आप, तो यहां पर देखिए आप खोलिए इसको, यहां पर क्या था फोर सी जीरो, यानी कि वन आ गया इसकी वैल्यू, तो एन सी जीरो की वैल्यू एक्स बाई टू की फोर, तो एक्स की चार अपॉन में दो की चार सोलह हो गया या नहीं, एक्स की चार अपॉन में क्या हो गया सिक्सटीन, ठीक है, और गुणा में मल्टीप्लाई में क्या करोगे टू बाई एक्स की पावर जीरो तो कुछ नहीं है बस। अब अगली टर्म आएगी माइनस में, फोर सी वन की वैल्यू फोर आ गई, ठीक है। अब यहां देखिए एक्स की क्यूब अपॉन दो टू की क्यूब एट, यानी एक्स की क्यूब अपॉन में एट हो गया, इन टू में टू बाई एक्स हो गया, ठीक है, कर दिया ये। प्लस फोर सी टू का मान कितना आएगा, वही छह आएगा, इसकी वैल्यू आप जानते हैं चार गुणा तीन गुणा में दो फैक्टोरियल बटे में दो फैक्टोरियल इंटू टू फैक्टोरियल, ठीक है, तो यहां पे आएगा छह प्लस का, आगे लिख देते हैं।
प्लस में सिक्स आया, ठीक। सिक्स आने के बाद यहाँ पे देखिए अब एक्स स्क्वायर बाई फोर हो गया, एक्स का स्क्वायर अपॉन में फोर, फिर इंटू में देखिए क्या है, टू स्क्वायर अपॉन में एक्स का स्क्वायर यानी four by x square, four upon x का स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, माइनस फोर सी थ्री की वैल्यू फोर ही आएगी, माइनस में फोर लिख दिया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, x by two as it is, और यहाँ पे एक्स बाई टू, टू की थ्री एट बाई एक्स की cube, x by two, x by two and into में एट बाई एक्स की क्यूब, ये हो गया या नहीं हो गया, ठीक है, एट बाई एक्स की cube plus four C four की वैल्यू वन, तो टू की फोर सिक्सटीन अपॉन एक्स की फोर, तो सिक्सटीन अपॉन एक्स की फोर, ठीक है, प्लस में है ना, प्लस सिक्सटीन अपॉन, प्लस में है यहाँ पे sixteen upon x raise to power four. अब देखते हैं ये क्या आता है बच्चों, सारा का सारा खुल करके, ठीक है। तो देखो ये जो आपका आंसर आएगा वो क्या बनता है, तो आप पहले इसको पूरे को खोलिए, वन यहां से स्टार्ट हुआ था आपका, आप देखिए one as it is, one plus two x भी as it is, minus eight by x है यूं का यूं लिख दीजिए, प्लस इसको काट दीजिए थ्री बाई टू और फिर x square plus twenty four upon x square, twenty four upon x का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व ये भी हो गया, प्लस अब इसकी मल्टीप्लाई कीजिए बच्चों चार के साथ, चार के साथ देखिए चार दूनी आठ, एक्स की क्यूब बाई टू बच गया नहीं, एक्स की क्यूब अपॉन में टू, ठीक है। फिर इसे कीजिए माइनस में चार अठे बत्तीस अपॉन में एक्स की cube minus thirty two upon में एक्स की क्यूब हो गया, ठीक है। आगे लिख लेते हैं, अब यहाँ पे इससे करोगे तो टू कैंसिल हो जाएगा, टू बचेगा, टू थ्री जा माइनस का six x minus six x, ठीक है, प्लस अब इससे कीजिए अगले के साथ, टू से काटोगे तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, प्लस में यहाँ पर देखो दे, आप क्या करोगे टू से इसको काट देंगे तो यहाँ पे क्या हो गया बच्चों देखिए एक मिनट, यहाँ पे ऐसे ही आना चाहिए, ठीक है। तो दो बचेगा, तो दो की इसके साथ गुणा करोगे, दो तिया छह, छह चौका चौबीस, चौबीस और आप यहाँ एक्स है और नीचे एक्स की है तो चौबीस अपॉन में एक्स बचेगा या नहीं, ट्वेंटी फोर अपॉन में एक्स, ऐसे हो गया। प्लस अब नेक्स्ट टर्म एक्स की फोर अपॉन में सिक्सटीन है, ठीक है। तो यहां पर मुझे डाउट है कहीं मल्टीप्लाई ना हो, यहां पर एक मिनट मैं देख लेता हूं, यहां प्लस ना हो, वैसे होना तो यही चाहिए। तो देखते हैं एक बार, चार जो मल्टीप्लाई में था आपके यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है बच्चों यही था, फोर अपॉन एक्स का स्क्वायर ही था, ठीक है। तो देखो अब x raise to power four upon में सिक्सटीन आ गया, ठीक, यहां पर फिर माइनस, यहां पे देखिए चार दूनी आठ, ऊपर क्या बचता है चार दूनी आठ, यानी कि एक्स की क्यूब ये अगर आप इसको काटते हैं तो देखो यहां पर क्या हो गया बच्चों, चार दूनी आठ, आठ से आठ कैंसिल आपका, और ये कैंसिल हो गया, तो ऊपर क्या बचा, एक्स का स्क्वायर बचता है नहीं बचता है, माइनस का एक्स का स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। और फिर इस पे आ जाइए, इस पे आओगे तो आप लोग क्या हो जाएगा, फोर से फोर कैंसिल और एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर भी आपका कैंसिल, तो बचा क्या, प्लस का सिक्स, ठीक है, प्लस सिक्स लिख दिया, माइनस यहां पर देखो आपके पास क्या बचता है, तो यहां पर देखो ये बचता है बच्चों टू टू जा फोर, ठीक, टू टू जा फोर, तो आठ दूनी सोलह, माइनस सोलह और अपॉन में एक्स से एक्स की क्यूब एक्स स्क्वायर बचेगा ना यहाँ पे, माइनस सोलह अपॉन में एक्स का स्क्वायर, ठीक है, और प्लस में सोलह अपॉन में x raise to power four, ये आ जाता है आपका खुल करके, ठीक है। अब इसको शॉर्ट फॉर्म में बिल्कुल आप जब इसको ठीक ढंग से लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, शुरू में देखिए आप, आप जो x की पावर सबसे कम है उसको देखिए, तो सबसे कम है एक, ठीक है, आप डिवाइड वाली लिख लीजिए पहले, लिखना चाहें तो, तो आप डिवाइड वाली लिखेंगे तो देखिए आपके पास माइनस एट बाई एक्स है और चौबीस अपॉन में एक्स है, ठीक है, बस यही बनती है आपकी। तो यहां से आपके पास आया क्या बच्चों, ये तो प्लस है, ये माइनस घट जाएगी, यानी कि चौबीस में से आठ घटाइए, सिक्सटीन अपॉन में एक्स, पहली टर्म आ जाएगी एक्स की। अब नीचे एक्स की स्क्वायर वाली टर्म देखिए, नीचे एक्स वाली मैंने देख ली तो इसका समाधान हो चुका है। अब एक्स स्क्वायर वाली देखिए नीचे, एक तो ये रही एक्स स्क्वायर वाली और एक ये रही, तो चौबीस और माइनस सोलह, तो क्या बचता है आपके पास, एट बचता है या नहीं बचता है, ऊपर बचता है एट और अपॉन में एक्स का स्क्वायर है दोनों के, ठीक है, तो इसका भी समाधान हो गया। उसके बाद एक्स की क्यूब वाली, नीचे एक्स की क्यूब किसके अंदर है देखो, एक तो ये रही, ठीक है, एक्स की क्यूब, और देखिए और है या नहीं आपके पास, नहीं है, बस यही बनती है आपके पास, minus thirty two, minus thirty two upon x की क्यूब, तो इसका भी समाधान हो गया, ठीक। उसके बाद x raise to power four वाली नीचे देख लेते हैं, तो एक्स की फोर वाली ये रही, प्लस सिक्सटीन अपॉन में x raise to power four हो गया। उसके बाद अब ऊपर एक्स वाली टर्म देखिए आप, ऊपर जो है पहले एक्स की देखो, एक एक्स की, ये टू एक्स है यहाँ पे, टू एक्स, और आगे देखिए एक्स कहां पे आता है आपका, माइनस सिक्स एक्स, ठीक है, तो इन दोनों का समाधान हो गया, क्या हो गया, दोनों का कंक्लूजन माइनस का फोर एक्स आ गया, ठीक है। फिर आप एक्स की स्क्वायर वाली देखिए, ऊपर एक्स की स्क्वायर, तो थ्री बाई टू एक्स का स्क्वायर, एक तो ये है थ्री बाई टू एक्स का स्क्वायर, ठीक है, और, और क्या बनता है आपके पास, और देखते हैं, ये रहा माइनस वन एक्स का स्क्वायर, तो इसमें से ये घटेगा, ये डेढ़ है, ये एक है, तो वन बाई टू एक्स का स्क्वायर बचेगा नहीं, प्लस का वन बाई टू और एक्स स्क्वायर, तो इसका भी समाधान हो गया आपका, ठीक है। अब एक्स की क्यूब की देखते हैं हम, एक्स की क्यूब की क्या बचती है आपके पास, एक्स की क्यूब बाई टू, एक तो ये है बस, और नहीं है इसमें एक्स की क्यूब बाई टू के अलावा, तो प्लस में क्या लिखोगे आप, प्लस की है एक्स की क्यूब अपॉन में टू, एक्स की क्यूब अपॉन में टू, ठीक है। अब क्या देखते हैं आप, एक्स की फोर की टर्म देख लेते हैं, तो ऊपर यदि है तो कहीं पे ये रहा एक्स की फोर अपॉन सिक्सटीन, तो प्लस में लिख देता हूं मैं यहां पे एक्स की फोर अपॉन में सिक्सटीन है, हो गया। और अब है जो आपकी कांस्टेंट वैल्यूज हैं वो देखते हैं क्या है। एक तो ये वन है, उसके बाद ये आपके पास सिक्स है, ठीक है, तो छह और एक सात, और सात और, और देख लेते हैं क्या है इसमें, सात और कांस्टेंट टर्म ये रही माइनस ट्वेल्व, माइनस बारह, तो सात में से बारह घटाइए तो माइनस का पांच, बस यही आपका रिक्वायर्ड आंसर होगा, ठीक है। तो बच्चों थोड़ा कैलकुलेशन में तो आपको परेशानी आएगी इसमें, लेकिन आप आसानी से कर सकेंगे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, जो आपका लास्ट है, तो उसको कैसे करेंगे देखिए। क्वेश्चन नंबर टेंथ, तो क्वेश्चन नंबर टेंथ को कीजिए, इसको कैसे करते हैं। क्वेश्चन टेंथ में आपको दिया है क्या, क्वेश्चन नंबर टेंथ इसमें है एक एक्सपेंशन दिया हुआ आपको, कितना, वन प्लस एक्स ये दिया है, three x square minus two a x, three x square minus two a x और plus three a square, three a square, ठीक है। इस पूरे की पावर कितनी है बच्चों, क्यूब है, इस पूरे की तीन दी है, ठीक है। ये कहता है ये three x square minus two a x और प्लस थ्री ए स्क्वेयर और पूरे की cube, using binomial theorem find the expansion. तो एक्सपेंशन निकालना है आपको। तो देखिए इसके है ना दो पार्ट ऐसे बना लीजिए, वैसे तो किसी तरीके से बना सकते हैं आप, अगली और पिछली दो का भी, और मैं पहली दो का बना रहा हूं, बाद वाले को अलग से छोड़ रहा हूं। तो ये एक्स ये वाई, तो खोलिए एन फॉर्मूला लगाइए एन सी जीरो यानी कि थ्री सी जीरो। ए क्या है या एक्स क्या है आपका, ये है three x square, three x square minus two a x, इसकी पावर क्या लिखोगे आप, एन माइनस आर यानी कि थ्री माइनस जीरो यानी कि थ्री लिख सकते हैं आप, आपकी मर्जी, या जीरो से स्टार्ट कर लीजिए और थ्री पे एंड कर दीजिए, या थ्री से स्टार्ट कर लीजिए और जीरो पे एंड कर दीजिए। तो यदि आप जीरो से स्टार्ट करते हैं तो जीरो से कर सकते हैं, मैंने जीरो से स्टार्ट कर दिया। अब इसकी पावर कितनी होगी फिर, थ्री ए स्क्वायर की पावर, इसकी तो फिर पूरी होगी, यानी कि ये यदि आर लिखते हैं तो ये एन माइनस आर यानी थ्री माइनस जीरो यानी कि थ्री लिखनी पड़ेगी आपको। फिर प्लस में अगली टर्म क्या होगी आपकी, three c one, three c one. अब क्या करोगे आप, इसकी पावर एक करोगे यानी कि इसकी three x square minus two x, ठीक है, इसकी पावर वन इंक्रीज कर दिया आपने तो वन हो गई, और इसकी एक कम होगी, थ्री ए स्क्वायर की टू हो जाएगी, थ्री इंटू में थ्री ए स्क्वायर की पावर हो गई आपके पास अब टू, ठीक है, पहले थ्री थी अब टू हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या हो गया आपके पास, प्लस, अब थ्री सी टू होगा एन सी टू, तो थ्री सी टू, और अब इसकी पावर एक और बढ़ेगी, क्या, three x square minus two a x, इसकी पावर क्या लिखोगे आप, क्या लिखेंगे, अब यहां पे जीरो थी, यहां पे एक थी, अब क्या करोगे, इसकी पावर हो गई बच्चों क्या, टू, ठीक है, टू हो गई। और ये जो थ्री ए स्क्वायर है, थ्री ए स्क्वायर, इसकी पावर एक और घट, घट गई, बस यही रह गया। फिर प्लस में लास्ट थ्री सी थ्री यानी एन सी एन, फिर three x square minus two a x, इसकी पावर पूरी हो गई कंप्लीट, यानी कि टू थी अब थ्री हो गई, ठीक है। और दूसरे की पावर तो जीरो ही होगी, तो उसकी तो वैल्यू वन आएगी, तो लिखने की जरूरत ही नहीं है, बस ये हो गया। अब है ना आप इसको खोलिए, जब आप खोल लेंगे तो थ्री सी जीरो की वैल्यू एन सी जीरो तो वन ही आएगा, तो ये भी वन और ये भी इसकी पावर जीरो वन, तो बस यही बचा आपके पास थ्री की थ्री यानी कि सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन, और ए की पावर कितनी होगी बच्चों, पावर के ऊपर पावर की मल्टीप्लाई यानी six, plus three C one की वैल्यू थ्री ही आएगी, थ्री लिख दिया आपने। अब यहां पे देखिए, यहां पर हो गया आपके पास क्या, three x square minus two x, ये है मल्टीप्लाई में, और यहां पे इंटू में क्या हो गया, थ्री का स्क्वायर यानी कि nine, a raise to power four हो जाएगी मल्टीप्लाई पावर के ऊपर पावर, ठीक है। फिर plus three C two, three C two की वैल्यू भी कितनी आएगी आपके पास, थ्री सी वन की वैल्यू भी और थ्री सी टू की वैल्यू यही आएगी, ठीक है, कितनी, तीन, ठीक है। तो उसके बाद आप क्या लिखोगे, थ्री आ जाएगा इसका मान, तीन फैक्टोरियल, तीन गुणा में दो गुणा एक, ऐसे ही तीन दूनी छह बटे दो यानी तीन ही आएगा। अब इसका स्क्वायर खोल लीजिए आप, ए माइनस बी का स्क्वायर कैसे खोलते हैं बच्चों, ए स्क्वायर यानी कि नाइन एक्स की power four plus B square यानी कि फोर ए स्क्वायर एक्स का स्क्वायर, ऐसे होगा नहीं, माइनस टू ए बी यानी कि दो गुणा तीन, ठीक है, दो तीन छह दूनी बारह, तीन दूनी छह दूनी बारह, बारह हो गया, और साथ में क्या हो गया बच्चों, टू ए, और ए क्या हो गया देखिए आपके पास एक्स स्क्वायर इंटू एक्स यानी एक्स की क्यूब हो गई या नहीं हो गई, एक्स की क्यूब, और ए क्या है बच्चों, ए यही रहेगा आपके पास ए। तो मैंने कैसे खोला, A square plus B square minus two A B, दो तीन छह दूनी बारह, ए एज it is और एक्स की क्यूब, ठीक है, तो ये हो गया। और प्लस में अब किसको खोलेंगे आप, और इंटू में क्या था आपके पास, ये भी तो था ना, यहां पे क्या हो गया आपके पास नाइन ए स्क्वायर, नहीं थ्री ए स्क्वायर है बस ऐसे ही, इंटू में थ्री ए स्क्वायर ऐसे हो गया, ठीक। तो अब अगली जो बात बनती है आपके पास वो क्या बनेगी, प्लस थ्री सी थ्री की वैल्यू यहां पे लिख लेते हैं, थ्री सी थ्री की वैल्यू, तो वो तो वन ही आएगी एनसीएन का मान। इसकी या तो क्यूब खोल लीजिए और नहीं तो फिर से बाइनोमियल एक्सपेंशन लगाइए आप। तो मैं क्यूब खोल लेता हूं, ए माइनस बी की क्यूब कैसे खुलेगी बच्चों, ए की क्यूब यानी कि थ्री एक्स स्क्वायर की क्यूब, थ्री एक्स स्क्वायर की क्यूब, ए की क्यूब, फिर माइनस बी की क्यूब यानी कि टू ए एक्स की क्यूब, ऐसे खोलेंगे ना, ए की क्यूब माइनस बी की cube minus three A square B यानी कि थ्री और किसका स्क्वायर इसका, तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन एक्स की पावर फोर, ठीक है, और इंटू में three A square into B, B क्या है टू ए एक्स, ठीक है, और प्लस में थ्री ए बी स्क्वायर यानी कि थ्री थ्री और इंटू में ए, ए क्या है three x square, three x का स्क्वायर और बी का स्क्वायर, थ्री ए बी का स्क्वायर, यानी कि क्या बन गया बच्चों यहाँ पे दो का स्क्वायर चार, चार ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ठीक है, चार ए स्क्वायर एक्स का स्क्वायर, ये बनेगा या नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा। अब इसको खोल करके देखते हैं, आप लोग पूरा एक्सपेंड करके देखोगे तो सत्ताईस एक छह, ठीक है, सत्ताईस twenty seven a raise to power six, और अब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो सारा का सारा क्या बनेगा आपके पास, नौ तिया सत्ताईस, एक ही चार हो गया ना, प्लस सत्ताईस एक ही चार, और इंटू में क्या है आपके पास three x square minus two x, ऐसे लिख लीजिए अभी इसको, फिर प्लस देखो यहां पे क्या बनता है तीन गुणा में तीन, नौ ए का स्क्वायर, नाइन ए स्क्वायर, और इंटू में क्या है बच्चों यहाँ पे, यहां पर बना अब आपके पास नाइन एक्स की four, nine x raise to power four plus four a square x square plus four a square x का स्क्वायर, फिर माइनस ट्वेल्व एक्स की cube into a, minus twelve x की क्यूब इंटू ए, ठीक है, बस ये है मल्टीप्लाई में। और फिर प्लस इसको खोलिए, तीन की तीन सत्ताईस, एक्स की पावर कितनी होगी बच्चों, पावर के ऊपर पावर की मल्टीप्लाई यानी कि छह, फिर यहां पे खोलिए माइनस दो की तीन आठ, ए की भी क्यूब और एक्स की भी क्यूब, ठीक है, माइनस इसकी मल्टीप्लाई कीजिए, तीन निम सत्ताईस दूनी चौवन, चौवन और ए क्या हुआ आपके पास, ए तो एज इट इज, और एक्स की पावर कितनी होगी चार, ये एक ये x raise to power five, ठीक है, प्लस लास्ट देखते हैं क्या बना, तीन तिया नौ, नौ चौका छत्तीस, ठीक है, छत्तीस और साथ में बच्चों ए का स्क्वायर और एक्स की पावर कितनी होगी two and two, x raise to power four, ठीक है, तो ये आया। अब इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई कीजिए तो twenty seven a raise to power six plus multiply कीजिए, सत्ताईस तिया इक्यासी, eighty one a raise to power four x का स्क्वायर माइनस सत्ताईस दूनी चौवन as it is a raise to power four और इंटू एक्स, ऐसे हो गया। फिर इसकी कीजिए प्लस नाइन इंटू नाइन, न्याम न्याम नौ में इक्यासी, a square x raise to power four plus यहां कीजिए नौ चौके छत्तीस, ए की चार, thirty six a raise to power four और एक्स का क्या होगा बच्चों स्क्वायर, ठीक है, ए की फोर एक्स का स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद किससे कर रहे हैं देखिए यहां पर नौ चौके छत्तीस ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर, अब इसकी इसके साथ भी तो होगी माइनस बारह में एक सौ आठ, वन जीरो एट, और ए की पावर कितनी देखिए, ए तो ये, एक तो ये और तीन ये, ए की क्यूब और एक्स की भी क्यूब, ठीक है, प्लस अब यहां पे सत्ताईस एक्स की पावर सिक्स माइनस यहां पर एट थी ना, एट थी या एक सौ आठ होगा बच्चों, सत्ताईस या इक्यासी, एक्स की छह बनती थी, एट ही होगी यहाँ पर शायद, ठीक है, एट था, एट ए की क्यूब एक्स की क्यूब, फिर minus fifty four a x raise to power five plus thirty six, फिर क्या है बच्चों आपके पास थर्टी सिक्स ए की पावर फोर, एक मिनट देख लेते हैं यहाँ पर क्या बनता है, सत्ताईस ए की छह इक्यासी, ठीक है ये बन गया, और यहाँ चौवन हो गया, यहाँ पे इक्यासी, ये खोल दिया मैंने, नौ चौका छत्तीस। उसके बाद क्या बनता है आपके पास यहाँ पर बारह निमा एक सौ आठ, ठीक है ये भी सत्ताईस एक्स की छह, ये यूं का यूं, और फिर माइनस चौवन है यहाँ पे, ठीक है, एक मिनट चौवन नहीं है बच्चों यहाँ पे, ठीक है, आठ ए की क्यूब एक्स की क्यूब माइनस चौवन ए एक्स की पांच प्लस छत्तीस ए स्क्वायर एक्स की चार, a square into x raise to power four, ठीक है। तो अब देखते हैं ये क्या है बच्चों, बहुत कैलकुलेशन में थोड़ी दिक्कत आती है, तो अब इसको खोल लेंगे तो सत्ताईस, अब सारे को खोल करके देखते हैं बच्चों। पहले तो मैं एक्स की पावर जो सबसे बड़ी है वो देख लेता हूं क्या है इसमें, देखिए x raise to power six ये ले लेता हूं, twenty seven x raise to power six, इसको मैंने लिख दिया पहले twenty seven x raise to power six. फिर पांच वाली टर्म देखते हैं, तो पांच की देखिए एक तो ये हो गई चौवन, ठीक है, ए एक्स की पांच, बस शायद यही है बस, माइनस के चौवन fifty four, fifty four into a x raise to power five, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट टर्म, तो इसका भी समाधान हो गया। फिर एक्स की चार देख लेते हैं, तो एक्स की जो चार है वो क्या बनता है आपके पास, यहां पर देखिए एक्स की जो चार है, तो एक्स की चार की जो टर्म बनती है यहां नहीं है, यहां रही इक्यासी ए स्क्वायर एक्स की चार है आपके पास। और देख लेते हैं कोई ना कोई हो तो यहां पर एट्टी वन, और फिर क्या है आपके पास एक्स की चार वाली ये रही छत्तीस, तो छत्तीस और यहां पर ए स्क्वायर एक्स की चार है ना यहां भी, ठीक है, दोनों एक जैसी हैं, देखिए thirty six a square x की फोर और ये इक्यासी, ठीक है, तो छह और एक सात, आठ तीन ग्यारह है, तो एक सौ सत्रह है, प्लस का वन वन सेवन, ठीक, a square x raise to power four है। उसके बाद अब एक्स की क्यूब देखते हैं, तो एक्स की क्यूब कौन सी बनती है, देखिए एक्स की क्यूब बनती है यहां पर एक्स की चार यहां नहीं है, यहां देख लेते हैं एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब ये रही, ये रही और एक ये रही, ठीक है। तो माइनस एक सौ आठ और आठ माइनस के कितने बनते हैं एक सौ सोलह, दोनों नेगेटिव है ना, माइनस वन वन सिक्स ए की क्यूब और एक्स की भी क्यूब, तो इनका भी दोनों का समाधान हो गया। अब स्क्वायर देख लेते हैं क्या है, ये रहा इक्यासी एक्स का स्क्वायर यहां बनता है और छत्तीस ये बच्चों, तो वही क्या बनता है एक सौ सत्रह है, एक सौ सत्रह है, ठीक है। और ए की कितनी है इसमें देखिए, ए की चार और एक्स का स्क्वायर है दोनों में, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद एक्स वाले टर्म देखिए आप, एक्स की जो टर्म है वो कौन कौन सी है आपके पास, एक तो ये रही, ठीक है, और, और देख लेते हैं कोई एक्स की टर्म यदि हो तो, शायद इसमें और नहीं होगी कोई ना कोई, बस यही है। माइनस का fifty four minus fifty four a raise to power four minus fifty four a raise to power four into x हो गया इसका समाधान, ठीक है। अब आपके पास एक्स की तो हो गई, अब आपको देखनी है सिर्फ जो कांस्टेंट है जिसमें एक्स नहीं है, तो वो क्या है आपके पास सत्ताईस एक इच्छा है, बस यही बची हुई है, twenty seven, twenty seven a raise to power six, तो यही आपका रिक्वायर्ड एक्सपेंशन होगा बच्चों। इस प्रकार से आप कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे आ जाएगा। तो बच्चों काफी कैलकुलेशन आपको इसमें करनी पड़ेगी। आप सभी ने ये वीडियो यहां तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।